Hello friends, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप अपने घर की छत में flooring कराने की सोच रहे हैं तो ऐसी कौन सी ज़रूरी बातें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, और जब भी कभी आपकी छत में इस तरह की कोई flooring का यूज़ होता है तो वहाँ पर आप खड़े होकर चेक कर सकें। होता क्या है कि करा तो सब लेते हैं बट उनको वो बातें नहीं पता होती जो पता होनी चाहिए, और आगे चल के उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो वीडियो में एंड तक बने रहना, मैं आपको काफ़ी सारी नॉलेज आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। बहुत से लोगों का एक सवाल था कि सर मेरा बजट इतना नहीं है, पर मैं एक मीडियम मेरा बजट है और मैं एक सही क्वालिटी की या फिर कह सकते हैं कि सही flooring का इस्तेमाल करना चाहता हूँ और जो मजबूत भी रहे। तो मैं आपको वो चीज़ देने वाला हूँ जो ड्यूरेबल भी रहेगी और साथ ही आपके बजट में भी रहेगी। क्योंकि कहीं ना कहीं आप एक चीज़ तो अच्छे से जानते हैं कि अगर आपका कोई घर बन रहा है तो बेसिकली क्या होता है कि जो हमारी छत का काम होता है वो सबसे एंड का काम होता है, छत में जो flooring देते हैं तब तक आदमी का इतना सारा पैसा खर्च बाकी कामों में हो चुका होता है कि बजट उसके पास बहुत ही कम बचा होता है और उसी चीज़ों में उसे एडजस्ट करना पड़ता है। तो यहाँ थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो बहुत से लोगों ने पूछा है कि सर मैं किस flooring का इस्तेमाल करूँ। देखिए, आपने मार्केट में सबसे पहले मैं बता देता हूँ, बहुत सी तरह की देखी होंगी आपने, Tiles भी देखी होंगी, छतों में लोग बाग Tiles लगाते हैं। कुछ जगह आपने देखा होगा कि Marble के एक छोटे छोटे पीस आते हैं, मतलब जैसे कि Marble काफ़ी बड़ा बड़े साइज़ में आता है तो कुछ छोटे पीस में रहते हैं Tiles के साइज़ में, तो एक कट पीस उसको बोलते हैं। और कुछ आपने देखा होगा कि छतों में Granite का इस्तेमाल करते हैं। अब आपने कुछ ऐसी जगह भी देखा होगा जहाँ पे छतों में क्या करते हैं, वो टूटे हुए जो पीस होते हैं Marble के, जो वेस्टेज होती है, जो आप अगर किसी भी मार्केट मार्केट में जाएंगे और Marble की शॉप पे जाएंगे तो वहाँ पे काफ़ी सारा मिल जाएगा। या फिर आपके घर में कोई Marble की flooring होती है तो लेबर के जो वेस्टेज निकलती है लगाने में, उसको तोड़ के भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ये तो हो गया Marble के जो कट पीस, वो सॉरी वेस्टेज होती है। तो इस तरह की जो flooring है वो देखूंगी। कुछ लोग कोटा को भी रिकमेंड करते हैं, जो कोटा आपने पत्थर देखा होगा, और ब्रिक को, को भी करते हैं। तो यहाँ मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपके लिए कौन सा तरीका सही रहेगा और साथ ही आपको कुछ ऐसी प्रैक्टिकल नॉलेज देने वाला हूँ जो आपको काफ़ी हेल्प करने वाली है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं भाई आपका, देखिए मान लीजिए कि अगर आपका बजट जो है वो एकदम मीडियम है, ठीक है, अगर आपका बजट मीडियम है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप Tiles पे जाएँ। Tiles पे आप जाएंगे तो आपका बजट ना ज़्यादा जाएगा ना ज़्यादा कम रहेगा, तो आप Tiles पे जा सकते हैं। Tiles में आपको ध्यान रखने की कोशिश करें कि Tiles का जो साइज़ है वो दो बाय दो से कम ना रखें। अगर आप दो बाय एक की रखते हैं, सॉरी एक बाय एक की रखते हैं तो वो थोड़ी दिक्कत हो सकती है उसमें, वो क्या होगी वो मैं आगे बताने वाला हूँ। और या फिर दो बाय दो से भी आगे बड़ी आपको Tiles मिल जाएंगी दो बाय चार की, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अगर जिसका बजट बहुत कम है तो मैं कहूँगा कि देखिए फिर आप जो Marble के जो वेस्टेज होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बट होता क्या है कि आजकल बहुत लोग कम इस्तेमाल करते हैं। अब आप जब अपनी छत में लगा रहे हैं तो उसको दिखने में भी अच्छा लगना चाहिए, तो वो चीज़ें बहुत ज़्यादा नीचे चले जाती हैं। अगर मान लीजिए किसी का बजट काफ़ी अच्छा है तो देखिए वहाँ पे आप Granite पे जा सकते हैं, Marble के जो कट पीस आते हैं उस पे जा सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं Granite थोड़ा महंगा मिलता है और Marble लगाते हैं आपके, तो वहाँ पे उसको आपको घिसाई भी करानी पड़ती है।
अब हम बात कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपने कोई एक चीज़ डिसाइड कर ली कि भाई मुझे ये चीज़ लगानी है, तो अब लगाते समय क्या चेक करना है। सबसे पहले आपको करना क्या होता है कि देखिए जब हम अपनी छत डालते हैं तो होता क्या है कि छत ज़रूरी नहीं कि वो पूरी लेवल में बने, थोड़ा बहुत अंडुलेशन काफ़ी ज़्यादा रह जाता है। तो आपका जो भी कारीगर है या जो मिस्त्री है उससे बोल दीजिए कि भाई जो उसका Tiles या Marble लगाने से पहले एक बेस बनाना पड़ता है, उसमें प्रॉपर लेवल निकाल लें, वो एक स्लोप दे के जहाँ भी आपके रेन वाटर पाइप दिए हुए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बाद में दिक्कत आती है तो फिर आप उसके बाद तो कुछ ऐसा करा ही नहीं सकते, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पैसा आप खर्च कर चुके होते हैं, Tiles को तो तोड़ के आप लगाने वाले नहीं है बाद में, तो पहले ये चीज़ें चेक कर लें। उसके बाद मैं आपको कहूँगा कि जो भी आप चीज़ लगा रहे हैं, जो Tiles आप लगा रहे हैं, उसमें आपको ग्रुप दे के लगानी है। जैसे कि आप ग्रुप देख रहे होंगे कि इन टाइलों के बीच में हल्का सा आपको गैप दिखाई दे रहा होगा, ये चार से पाँच एम एम ग्रुप दे के लगाया गया है। अब इसको ऐसे ही छोड़ देना है। आपका क्या होगा कि जब आपका सारा काम फिनिश हो जाएगा तो ये ग्रुप बाद में सफाई करने के बाद इसमें केमिकल की एक लेयर लगाई जाएगी, केमिकल से इसको फिल किया जाएगा, ताकि जो Tiles है हमारी वो अच्छे से मजबूती के तौर पे आपस में जुड़ सकें। अब होता क्या है कि कुछ लोग क्या करते हैं, ग्रुप दे के नहीं लगाते Tiles. आपको वीडियो में दिख रहा होगा कि यहाँ पे ग्रुप नहीं दिया हुआ है, और जो इसके जॉइंट होते हैं वो समय के साथ साथ क्या होता है कि ये ये हट ही जाते हैं, क्योंकि जब आपकी बाहर की Tiles होती है तो उस पर धूप भी पड़ती है, बारिश भी पड़ती है, उससे वो ऐड जाती है Tiles, और फिर जब जॉइंट हटते हैं तो पानी को हल्की सी जगह चाहिए होती है और वो नीचे चले जाता है। जब पानी आपको पता भी नहीं चलेगा कि किस एरिए में किस हिस्से से जा रहा है, फिर नीचे आप देखेंगे नीचे आपको नमी दिखाई दे रही है। तो वो चीज़ें सबसे बड़ी प्रॉब्लम कर देती हैं जब आप इस तरह की चीज़ें पहले ध्यान नहीं रखते हैं। तो आप कोई भी चीज़ लगाएं, Tiles लगा रहे हैं तो आपको ग्रुप दे के लगाना है, और अगर Marble के भी लगा रहे हैं तो भी वहाँ पे ग्रुप देने पड़ते हैं, Granite दे रहे हैं तो भी आपको वहाँ पे केमिकल से ही उसकी एक Marble से दूसरे Marble के बीच में लगाना होता है। साथ ही जब हम अपनी Tiles की स्कार्टिंग लगाते हैं और पास, तो वहाँ भी आपको केमिकल से ही फिल करना है उसके बीच का जो जॉइंट रहता है। यहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा मतलब इंपॉर्टेंट हो जाती है जब आपके अपनी छत में दे रहे हैं, क्योंकि देखिए छत का काम ऐसा है कि वहाँ पे बारिश तो आनी ही आनी है, धूप भी आनी है, और अंदर की Tiles क्या होती हैं उन पे ये सारी चीज़ें नहीं अफेक्ट करती हैं, बट बाहर की Tiles पे ये सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं। तो यहाँ पे मैं रिकमेंड यही करने वाला हूँ कि कोई भी चीज़ आप लगाएं बट ये चीज़ ध्यान रखें, और साथ ही आपका मीडियम बजट है तो आप Tiles पे जा सकते हैं। Tiles का साइज़ थोड़ा बड़ा रखें, छोटी Tiles ना रखें। छोटी Tiles रखेंगे तो प्रॉब्लम आपको क्या आने वाली है, आप अगर छोटी Tiles रखेंगे तो उसके जो और पास के जो जॉइंट रहेंगे या कह सकते हैं जो एक एक टाइल से दूसरे Tiles के बीच में जो आप ग्रुप देंगे वो काफ़ी ज़्यादा होंगे, और हो सकता है कि उनमें से कोई प्रॉब्लम कर सकता है। तो इसलिए आपको बड़ी Tiles रखनी है, कम ग्रुप बनेंगे तो अच्छी मजबूती आएगी। तो मेरा रिकमेंड यही था। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है। अभी भी इसके रिगार्डिंग कोई डाउट रह गया तो कमेंट में टाइप कर देना। अगर आपको कॉस्ट के बारे में जाना तो देखिए अलग अलग कॉस्ट रहती है हर एक मार्केट में। जैसे कि अगर मैं Marble की बात करूं, जो मैंने भी आपको साइज़ बताया, तो वो तीस से पैंतीस रुपये के आसपास पड़ जाएगा। कोटा इससे थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा। अब जो Marble के वेस्टेज होती हैं वो आया तो आप अपने घर की Marble के टुकड़ों से इस्तेमाल कर सकते हैं, या मार्केट में भी किसी दुकान से जाते हैं तो भी वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वो दो सौ से तीन सौ रुपये पर कुंटल के जी, मुझे ध्यान नहीं कैसे, बट मिल जाएगा, उसमें मैं श्योर नहीं हूँ उतना।
तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर आपको अभी तक वीडियो देखी और अच्छी लगी है। चैनल को subscribe कर लेना अभी तक नहीं किया है तो आगे भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए और भी वीडियो हमने इस चैनल पर डाल रखी है तो जाके उनको भी देखें। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।